Hey guys, welcome to Tech with Vivek. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि ms word के अंदर एक passport size photo को जो है हम कैसे बना सकते हैं। अगर इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं तो आप जो है ms word के अंदर एक passport size photo बनाना सीख जाएंगे। और साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किसी भी photo का अगर बैकग्राउंड हटाना हो तो उसको कैसे हटा के जो है आप एक passport size photo क्रिएट करेंगे। सो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले मैं आपको एक passport size photo दिखा दे रहा हूँ। ये एक photo है। सबसे पहले तो मैं इसका बैकग्राउंड रिमूव करूँगा। जो आपको यहाँ पे बैकग्राउंड दिख रहा है इसको हटा के हम यहाँ पे कोई एक कलरफुल बैकग्राउंड लेके आएंगे और साथ में जो है उस photo का एक passport size photo हम क्रिएट करेंगे। सो चलिए सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि photo का बैकग्राउंड आप कैसे रिमूव करेंगे। तो इसके लिए आपको अपने सिस्टम में कोई भी एक ब्राउजर पे आना है। चलिए यहाँ से गूगल क्रोम हम ओपन करते हैं और इसके सर्च बार में आपको सर्च करना होगा बीजी रिमूव। बीजी यानी कि बैकग्राउंड रिमूव। सबसे पहला नंबर का आपको साइट मिलेगा रिमूव डॉट बी जी। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड इमेज, इस पे क्लिक कीजिए। आपके सामने इस तरीके का जो है पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से अपलोड इमेज पे क्लिक कीजिए। आप अपने सिस्टम पे कहाँ पे उस फाइल को सेव करके रखें या photo को जिसका बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं। हमने डेस्कटॉप पे रख रखा है ये photo, इसको सेलेक्ट करके हम ओपन करेंगे। तो देखिए थोड़ा सा अगर यहाँ पे आप वेट करते हैं तो इसका जो बैकग्राउंड है वो ऑटोमेटिक रिमूव हो जाएगा। तो हमारा यहाँ पे बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। अब हम इसके बैकग्राउंड में कलर कोई लगाना चाहते हैं तो इसके लिए जो है हमें यहाँ पे एडिट का ऑप्शन मिल रहा है, इस एडिट पे क्लिक करेंगे। यहाँ से देखिए हमें कलर का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे आपको वो सारे कलर मिल जाएंगे जो आपके passport size photo के लिए परफेक्ट है। इसमें से जो कलर आप यूज करना चाहते हैं वो कलर सेलेक्ट कर लेंगे। फिलहाल जो है हम ये कलर लेके चलते हैं। चलिए हम ये ले लेते हैं और यहाँ से जो है हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। अगेन डाउनलोड इमेज पे क्लिक करके हम अपने सिस्टम में इसे कहाँ सेव करना चाहते हैं उसे सेव कर लेंगे। तो इस तरीके से जो है आप अपने photo का बैकग्राउंड रिमूव करके यहाँ पे आपने कलर ले आया। अब हमें जो है अपने कंप्यूटर सिस्टम में विन वर्ड को ओपन करना है, यानी कि ms word को ओपन करना है। रन कमांड के थ्रू जो है हम इसको ओपन करेंगे। विंडो आर प्रेस कीजिए, रन कमांड ओपन होगा। यहाँ पे टाइप कीजिए विन वर्ड और इंटर या ओके प्रेस कीजिए, आपका ms word जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा आपके सिस्टम में। यहाँ से आपको एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेके आना है। जब ब्लैंक डॉक्यूमेंट लाते हैं तो इस तरीके से जो है आपको first of all MS Word के अंदर एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट आ जाएगा। अब हमें यहाँ पे photo इंसर्ट कराने हैं। इसके लिए हमें जो है इंसर्ट टैब पे आना है। इमेज यहाँ पे सॉरी पिक्चर दिख रहा है, इस पिक्चर पे क्लिक कीजिए।
उसके बाद आप अपने सिस्टम में कहाँ पे उस photo को रखा है जिसका आपने बैकग्राउंड चेंज करा। हमारे पास डाउनलोड के अंदर ये photo है, इंसर्ट कर लेंगे। ये photo जो है यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। फिलहाल इस photo को अगर आप आगे पीछे करेंगे तो ये कहीं भी मूव नहीं हो रहा है। इसके लिए आप क्या करेंगे, इस photo को सेलेक्ट कीजिए, राइट क्लिक कीजिए, वार्प टेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है, इसमें से बिहाइंड टेक्स्ट या इन फ्रंट टेक्स्ट दोनों में से कोई भी एक कर लीजिए तो ये photo जो है रिमूवल हो जाएगा। आप इसे कहीं पे भी उठा के रख सकते हैं। तो इस तरीके से जो है photo हमारा इंसर्ट हो चुका है। अब हम इसके साइज के बारे में बात करते हैं, क्योंकि कोई भी अगर हम passport size photo बनाते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि उसका साइज क्या हो। साइज के लिए आप photo को सेलेक्ट कीजिए, फॉर्मेट टूल यहाँ पे आपको मिलेगा। सबसे लास्ट में आपको साइज का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर लीजिए तो साइज का जो लेआउट होता है वो हमारे पास ओपन हो जाएगा। दो ऑप्शन है यहाँ पे। सबसे पहले लॉक एस्पेक्ट रेशियो, इसको हटाना पड़ेगा। Relative to original picture size, इसको भी आपको रिमूव करना पड़ेगा। देन जो है हमें यहाँ पे अपने photo का हाइट और जो हमारा विड्थ है वो बताना होता है। एक passport size photo का अगर हम हाइट की बात करें तो 4.5 सेंटीमीटर इसका हाइट होता है और अगर हम विड्थ का बात करें तो 3.5 सेंटीमीटर इसका विड्थ होता है। तो यहाँ से जो है हाइट में हम 4.5 ले लेंगे और इसके विड्थ में जो है हम 3.5 लेके यहाँ से ओके कर देंगे। यहाँ पे जो हम हाइट डाल रहे हैं वो सेंटीमीटर में है और ये जो मेरा ms word है वो ms word 16 है। अगर आप 7 यूज कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे सेंटीमीटर में नहीं, आपको इंचेज में जो है आपका हाइट होगा। तो इस हिसाब से जो है आप चेक कर लीजिएगा कि इंचेज में क्या हाइट होना है। तो इस हिसाब से हाइट और विड्थ जो है यहाँ पे सेट करने के बाद ओके कर लीजिए। आपकी photo जो है एक passport size photo पे यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे हम साइड में एक बॉर्डर लगाना चाहते हैं ताकि हमें कटिंग में जो है कोई प्रॉब्लम ना हो, तो इसके लिए जो है हम पिक्चर्स स्टाइल में आएंगे। यहाँ पे ये हमें बॉर्डर दिख रहा है, इस बॉर्डर को सेलेक्ट कर लेंगे तो इसका जो है बॉर्डर भी यहाँ पे लग चुका है। एक passport size photo हमने बना लिया और मान के चलिए सेम photo का जो है आपको मल्टीपल photo बनाना है, 10, 20 या 30 photo बनाना है सेम photo का। तो इस photo को सेलेक्ट कीजिए, कंट्रोल डी करेंगे तो ये जो है इसका डुप्लीकेट आ जाएगा। नहीं तो माउस की मदद से भी आप कर सकते हैं, कंट्रोल की प्रेस करके रखें और माउस का लेफ्ट क्लिक से अगर आगे की तरफ करते हैं तो इसका डुप्लीकेट यहाँ पे बन जाएगा। हमने दो photo सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल डी से जो है हम इसे डुप्लीकेट बनाएंगे तो यहाँ पे जो है ये दोनों photo आ जाएगा। इस तरीके से जो है हमारा यहाँ पे पांच photo हो चुका है। कंट्रोल के साथ इस photo पे अगर हम लेफ्ट क्लिक करते हैं तो ये photo सेलेक्ट हो जाएगा। सेम इस पे भी है, सेम जो है हम इस पे भी जो है कंट्रोल के साथ लेफ्ट क्लिक करेंगे तो photo जो है हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। नाउ कंट्रोल डी करते हैं तो इसका डुप्लीकेट आ जाएगा। इसको नीचे उठा के हम रखेंगे तो देखिए यहाँ पे हमारे पास जो है कुछ ही सेकेंडों में जो है हमने यहाँ पे कितने सारे passport size photo क्रिएट कर लिया। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे आप passport size photo बना सकते हैं। इसका प्रिंट प्रीव्यू देखना चाहते हैं, कंट्रोल एफ टू प्रेस कीजिए, आपका प्रिंट प्रीव्यू यहाँ पे चेक हो जाएगा ms word के अंदर।
यहाँ से आप अपना प्रिंटर सेलेक्ट करके इसको प्रिंट का कमांड जो है दे सकते हैं। तो I hope आप जो है ms word के अंदर एक passport size photo बनाना सीख गए होंगे। कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछिए। ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।